नमस्कार साथियों, मैं आपका साथी कुलदीप मेघवाल। शारीरिक शिक्षा का एक नया अध्याय के साथ आज हम पढ़ेंगे उत्सर्जन तंत्र। किस प्रकार अनावश्यक भोजन शरीर से बाहर निकलता है और ये मनुष्य के किन किन अंगों से होते हुए निकलता है, इसके बारे में पढ़ाएँगे। और कल हमने पढ़ा था श्वसन तंत्र और तंत्रिका तंत्र, ये हमने कल पढ़े थे, कल वाले टॉपिक्स में। आज हम बात करते हैं मनुष्य के उत्सर्जन तंत्र की। मनुष्य के जीवित रहने के लिए भोजन करने की आवश्यकता होती है, क्योंकि भोजन के कारण शक्ति तथा ऊर्जा मिलती है। जो भोजन पच जाता है वह रक्त में सहायता से शरीर के अंगों में पहुंच जाता है, परंतु जो भोजन अवशेष या अनपचा रह जाता है वह शरीर के बाहर निकाल दिया जाता है और इस प्रकार अनपचे भोजन को उत्सर्जन कहते हैं। और इस तंत्र जिसके द्वारा अनसर्जी पदार्थों को निष्कासन शरीर से होता है, अनसर्जी संस्थान कहलाता है। मानव शरीर में यह उत्सर्जनी पदार्थ कई रूपों में पाई जाती है, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, यूरिया, यूरिक अम्ल तथा कुछ तो किन्सन ऐसे ही रूप में पाए जाते हैं जो एनर्जी अनसर्जी पदार्थों में मानव शरीर में पाए जाते हैं। इस प्रकार पदार्थों का शरीर के सही समय पर निष्कासन बहुत आवश्यक होता है। यही सही समय पर बाहर निकाल कर शरीर और विषैले हो जाते हैं। जैसे मानव शरीर को कुछ ऐसे अंग होते हैं जिनका मुख्य रूप कारण पदार्थ शरीर को बाहर निकालना ही होता है। इस प्रकार अंगों को अनसर्जी के नाम से जाना जाता है। मानव शरीर में अनसर्जी पदार्थ का मल तथा मूत्र के रूप में बाहर निकाला जाता है। पसीना एक अनसर्जी पदार्थ है जो मनुष्य की त्वचा से बाहर निकलता है। वक्र या किडनी, मानव शरीर में दो किडनियाँ पाई जाती हैं। उदर गुहा पीछे तथा केशुदंड दोनों तरफ के अंतिम पसलियों के सामने स्थित होती है और यह दोनों एक स्थान पर स्थित होती हैं, जो पीछे जबकि दाहिनी और वक्र की तरफ स्थित होती हैं। एक झिल्ली दोनों वृक्कों के से ढकी होती है और जो वृक्क का अध्ययन सही प्रकार से करने के लिए इस झिल्ली को हटना पड़ता है और इस प्रकार झिल्ली के से हटकर देखा जाता है, पता चलता है कि लाल या या पूरे रंग भूरे रंग का होता है और इसे दे, देखने से इस प्रकार की चीज़ के सामने होते हैं तो इसका बाहरी भाग भरा हुआ होता है तथा भीतरी भाग दबा हुआ होता है और इस यह लगभग ग्यारह पॉइंट टू फाइव सेंटीमीटर से पाँच पॉइंट सेवन सेंटीमीटर चौड़ा होता है तथा टू पॉइंट फाइव मीटर मोटा होता है। इसका विसर्जन 140 ग्राम होता है और जो हाइजम के नाम से पुकारा जाता है और एक एक नली एक दूसरे का आरंभ से मूत्राशय से बाहर ख़त्म हो जाती है और नली मूत्राशय वाहिनी के नाव से पानी जाता है। वृक्क किसी मनुष्य के रूप में भागों में विभाजित किया जाता है। बोमेन्स कैप्सूल देखने के लिए पहली नुमा होते हैं, प्रतीक होते हैं, परंतु गुहिकाओं में रक्त कोशिकाओं का एक कुंडलित एवं गुच्छा सा होता है, जो गेरुमूल्य से नाम से जाना, जाना जाता है। रक्त वाहिनियाँ त्वचा के को पोषक पदार्थ पहुँचाने का कार्य इन्हीं रक्त वाहिनियों द्वारा किया जाता है। केवल यही नहीं, यह विकारों के शिराओं तक पहुँचाने का कार्य भी करती हैं। प्लास्टिक तंतु, इस प्रकार के तंतु मानव शरीर के त्वचा को के रूप में प्राप्ति होती है। मोनोफोर कोशिकाएं, इस प्रकार की कोशिकाओं को मेलानिन नामक वर्णन पाया जाता है। यह वर्णक त्वचा के रंग प्रदान करता है। स्वेद ग्रंथियां स्पर्श ज्ञान से अनुभव इस केंद्र द्वारा किया जाता है कि मनुष्य ठंडे, गर्म, दर्द, चुभन आदि महसूस किया जाता है। यह केंद्र का कारण किया जाता है। वृक्क संरचना, वक्र आकार एक बीज के समान होता है और इसका गहरा भूरा रंग होता है और ये चारों ओर से चर्बी ढकी होती है। इस स्थान पर वह स्थिति रहते हैं, वह बगल की पीठ के बीज आकार का होता है और रीढ़ की हड्डी वाले स्थान पर अंदर की ओर धंसा होता है और स्थिति है। और धमनी वृक्क में धंसे होने का भाग प्रवेश करती हैं तथा एक सिरा बाहर आता है और इसका भाग वृक्क का मुख्य भाग कहलाता है। वृक्क के कार्य, बड़ी धमनी की शाखाएं वक्त गुर्दों के ले जाती हैं तथा गुर्दों को पहुंचकर धमनियों के भागों में विभाजित की जाती हैं। इस प्रकार की शाखाएं उभरे हुए भागों में प्रवेश की जाती हैं तथा भोजन या ऑक्सीजन को पहुंचाने का कार्य करती हैं। उपशाखाओं जैसा कि पहले बताया जा चुका है कि वृक्क एक कार्य अशुद्ध रक्त को ध्यान से शुद्ध कर, करता है तथा वह वह कार्य नीचे नलियों के द्वारा किया जाता है। इसकी शुद्धियाँ की जाती हैं। इसी के साथ ही मैं आपके साथी कुलदीप MEGHWAL, बहुत बहुत धन्यवाद।